सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज आपकी एक पज़ल है मतलब गेम है। सो, आपको मैं इसमें आपको एक एग्जांपल के साथ समझाता हूँ कि आपको क्या करना है। जैसे फ़र्स्ट एग्जांपल है टिक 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 चलती जाऊँ सबको ही मैं समय बताऊँ काम समय से जो कर पाऊँ वो ही मेरा नाम बताऊँ। सो फ़र्स्ट का कैसे घड़ी का इन्होंने एग्जांपल दिया है कि यहाँ घड़ी है तो घड़ी कैसे बोल रही है कि अपने फीचर्स बता रही है। उसी तरह बाकी के सब भी हैं जिनकी आपको ड्राइंग करनी है और उसका नाम लिखना है। जैसे कैसे घड़ी ने अपने फीचर्स बताए, उसी तरह बाकी के भी फोर टू फाइव ऐसे एग्जाम ऐसे हैं थिंग्स हैं जिसको आपको ड्रॉ करना है और आपको उसको पहचानना है। सो फर्स्ट हमने घड़ी का देखा, उसी तरह आपको दूसरे भी ड्राइंग करने हैं। सो वो आपको पता करना है कि सेकंड कौन से हैं, सब फीचर्स मैं आपको बताऊंगा। सो फ़र्स्ट है, पंख है लेकिन चिड़िया नहीं, चलता है लेकिन बढ़ता नहीं, गर्मी भगाना इसका काम है, झट बताओ क्या है नाम। सो आपका फ़र्स्ट है, इसके फीचर्स हैं, इस जो फ़र्स्ट पजल है वो हमको बताते हैं कि पंख है लेकिन चिड़िया नहीं, उसके पंख हैं पर वो चिड़िया की तरह उड़ता नहीं, चलता है लेकिन बढ़ता नहीं, वो चलता तो है पर पर आगे बढ़ता नहीं, गर्मी भगाना इसका काम है, जो गर्मी है उसको भगाना इसका काम है, झट बताओ क्या है नाम। तो स्टूडेंट्स आपको बताना है कि इसका नाम क्या है। सो आपको ये ड्राइंग करना है कि ये क्या है और इसका नाम क्या है। सो फर्स्ट हमने देखा, अब सेकंड है, रंग बिरंगे पंखों वाली फूलों पर मंडराती, हाथ बढ़ाओ तो उड़ जाती, हाथ नहीं वो आती। वो बहुत ही डिफरेंट टाइप के रंग वाली है, फूलों पर रहती है, हम अब हाथ बढ़ाएंगे तो वो उड़ जाती है, हाथ नहीं वो आती, हाथ में वो नहीं आती। सो एक ये इंसेक्ट है, मतलब एक ये पंखी है, छोटा सा जो इंसेक्ट होता है वो है। सो आपको ये ड्राइंग करना है और इसका नाम लिखना है। सब थर्ड है, मुझको पाकर हो जा <clears throat> sorry मुझको पाकर खुश हो जाते, बांध डोर तुम मुझे उड़ाते। अब ये ऐसा है कि जिसको आप पाकर खुश हो जाते हो और उसको आप डोर में बांध बांध के उड़ाते हो। सो आपको ये पहचानना है कि ये कौन है। एक और हिंट देता हूँ, इससे आप खेलते हो और इसको आप बहुत ही इंजॉय करते हो इस खेल को। सो आपका ये थर्ड है। अब आगे है, ये वाली आपको ड्राइंग करनी है और इसका नाम लिखना है, जैसे मैंने पहले समझाया। अब आगे, यह तो जल की रानी है, जीवन इसका पानी है। मतलब कि जो जल होता है, जो समुद्र जो होता है, नदी होती है, उसकी वो रानी है, जीवन उसका पानी है, मतलब जीवन उसका पानी है। सो आपको इसको पहचानना है, इस एनिमल्स को, कि ये जल की रानी है और जीवन उसका पानी है। वो आपको ड्राइंग करनी है और उसका नाम लिखना है।
अब नेक्स्ट, नीचे सॉरी <clears throat> नीचे पटको ऊपर जाऊँ, ऊपर से फिर नीचे आऊँ, आऊँ जाऊँ आऊँ जाऊँ, जितना चाहो खेल खिलाऊँ। अब आप इसको नीचे डालोगे तो ऊपर आएगी, ऊपर से फिर नीचे आएगी, आती है जाती है आती है जाती है, जितना चाहे आप उससे खेल लो फिर भी आपका मन नहीं भरता। सो आपको इसको भी ड्राइंग करना है और इसका नाम लिखना है। अब लास्ट है, कुकड़ू कू बोला करता रोज सवेरे उठ के, रोज सवेरे वो उठ के कुकड़ू कुकू बोलता, कुकड़ू कू बोलता है। सुबह सवेरे उठ के, मॉर्निंग में उठ के, सिर पर लाल लाल कलगी, उसके सिर पे लाल लाल कलगी है। चढ़ता खूब अकड़ के, चलता है बहुत ही अकड़ के। सो आपको ये भी ड्रॉ करना है और आपको उसका नाम लिखना है। सो आपकी ये पजल थी आज की। सो आपको इन सब के ड्राइंग करने हैं। फर्स्ट ये रहा, फिर सेकंड, फिर third, fourth and La five and six. आपको सिक्स ऐसे हैं, one two three four five and six. So आपको ऐसे सिक्स पजल दिए हैं कि उनको आपको पहचानना है, उनका नाम लिखना है और उनकी ड्राइंग करनी है। So thank you childrens, bye bye, take care.